हेलो एवरीवन, आप सुन रहे हैं the Merchant of Venice play का हिंदी और उर्दू ट्रांसलेशन, जिसे लिखा है विलियम शेक्सपियर ने। इस प्ले के कैरेक्टर्स हैं Antonio, जो एक क्रिश्चियन है और वेनिस शहर का एक मालदार व्यापारी है। शाइलॉक एक ज्यू है जो सूद पर पैसा देने का कारोबार करता है, इस प्ले में विलेन है। बेसेनियो, जो एक रोमांटिक हीरो है और Antonio का बहुत अच्छा दोस्त है। पोर्शिया बेलमोंट की एक अमीर और ख़ूबसूरत लड़की है, इस प्ले की हीरोइन है। जेसिका शाइलॉक की बेटी है। ग्रेटियानो, सेलेरिनो, सेलेनियो और लोरेंजो बेसेनियो और Antonio के दोस्त हैं। तो आइए सुनते हैं Act one Scene one. Venice की एक सड़क पर Antonio, सेलेरियो और सेलेनियो बातें कर रहे हैं। Antonio कहता है, सच में मैं नहीं जानता कि मैं इतना उदास क्यों हूँ। ये उदासी मुझे परेशान कर रही है और तुम कह रहे हो कि तुम भी उससे परेशान हो, मगर मुझे नहीं पता कि मैं इतना उदास और परेशान क्यों रहता हूँ। किस तरह मुझे ये परेशानी लगी और कहाँ से शुरू हुई, मुझे उसका पता लगाना चाहिए और ये उदासी मुझे पागल कर देगी। सेलेरियो कहता है, आपका ध्यान समंदर की तरफ लगा हुआ है, जहाँ पर आपकी कश्तियाँ समंदर पर राज करती हुई तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और वो कश्तियाँ अमीर लोगों की तरह पानी पर तैर रही हैं, जिसे देखकर छोटी कश्तियाँ झुककर सलामी दे रही हैं। सेलेनियो कहता है, यकीन कीजिए सर, अगर मैं इतना बड़ा बिजनेस कर रहा होता तो मेरा सारा ध्यान हर वक्त हवा की रफ्तार पर लगा रहता और मैं हर वक्त समंदरी नक्शे देखने में लगा रहता ताकि मेरी कश्तियों को कोई मुसीबत ना आए। सेलेरियो कहता है, मेरी तो सांस ही रुक जाती थी सोच सोच कर के एक ठंडी हवा मेरी कश्ती को कितना नुकसान पहुंचा सकती है और और जब भी मैं चर्च को जाता तब भी वो पत्थर की इमारत को देखकर डर जाता, ये सोचकर कि पत्थर समंदर में मेरी सामान से लदी हुई कश्तियों को तहस नहस कर सकते हैं और एक पल में अमीर से गरीब बना सकते हैं और यही चीज़ें किसी को भी गमज़दा कर सकती हैं। मगर मुझसे ये मत कहो कि Antonio अपनी कश्तियों के बारे में सोचकर उदास है।
Antonio कहता है, यकीन करो, मैं अपनी किस्मत का शुक्रगुजार हूँ। मेरा सारा सामान किसी एक कश्ती पर नहीं है जिसके डूबने से मुझे डर हो और ना ही मेरी कश्तियाँ किसी एक समंदर में सफ़र कर रही हैं। मेरा कारोबार दूर दूर तक फैला हुआ है। इसीलिए मैं अपने कारोबार के बारे में सोचकर उदास नहीं हूँ। इतने में बेसानियो, लोरेंजो और ग्रेटियानो आते हुए दिखते हैं। सेलेरियो कहता है, वो देखो, आपके ख़ास दोस्त बेसानियो आ रहे हैं। अब तो आपको अच्छी कंपनी मिलेगी और आपको वो खुश भी करेंगे। मुझे और सैलानियों को अब चलना चाहिए।